जिला प्रशासन हमीरपुर ने सूचना एवं जनसंपर्क विभाग के माध्यम से आम लोगों को कोरोना से संबंधित सावधानियों के प्रति जागरूक करने के उद्देश्य से विशेष अभियान चलाया हुआ है। अभियान के तहत सूचना एवं जनसंपर्क विभाग से संबद्ध लोक कलाकारों ने चाचा चौधरी और टणकू राम के पात्रों के माध्यम से स्थानीय वेशभूषा एवं बोली में आम लोगों को जागरूक किया है। उपायुक्त हमीरपुर देवश्वेता वणिक ने बताया कि जिला में कोरोना के एक्टिव मामलों में कमी तो दर्ज की गई है, लेकिन लॉकडाउन में ढील के चलते लोगों की बाजारों में आवाजाही ज़्यादा हुई है। इसी के मद्देनजर लोगों को कोरोना के प्रति जागरूक करने के लिए जिला के प्रमुख स्थानों पर लोगों को स्थानीय भाषा में कलाकारों के द्वारा जानकारी दी जा रही है। कोरोना से संबंधित जागरूकता भरे संदेशों के साथ चाचा चौधरी और टणकू राम ने लोगों को कोरोना के प्रति सचेत किया है तथा सावधानी बरतने की अपील की है। सूचना एवं जनसंपर्क विभाग से संबद्ध लोक कलाकारों ने चाचा चौधरी और दूसरे पात्रों से स्थानीय वेशभूषा और बोली में आम जनता को जागरूक करने का प्रयास किया है। उन्होंने अपने देसी अंदाज में लोगों को मास्क का प्रयोग करने, हाथों को नियमित रूप से धोने या सैनिटाइज करने का आह्वान किया तो भीड़ से बचने और कोरोना वैक्सीन लगवाने का संदेश भी दिया। उपायुक्त हमीरपुर देवश्वेता वणिक ने बताया कि सूचना एवं जनसंपर्क विभाग से लोक कलाकारों के माध्यम से आम जनता को स्थानीय वेशभूषा और बोली में जागरूक करने का प्रयास किया जा रहा है। इससे जिला के सभी बाजारों में भी करवाया जा रहा है। उन्होंने बताया कि लॉकडाउन में ढील के चलते लोगों की बाजार में आवाजाही ज्यादा हुई है, इसी के मद्देनजर ये कदम उठाए जा रहे हैं। उन्होंने लोगों से अपील करते हुए कहा कि जिला में कोरोना के एक्टिव मामलों में कमी जरूर दर्ज की गई है, लेकिन कोरोना की दूसरी लहर के दौरान संक्रमण से काफी ज्यादा लोग प्रभावित हुए थे, इसलिए लोग सरकार के दिशा निर्देशों का पालन करना सुनिश्चित करें। उन्होंने कहा कि सरकार ने लॉकडाउन में ढील जरूर दी है, मगर लोग बेवजह बाजार में ना घूमें और आवश्यक कार्यों के लिए ही घर से बाहर निकलें।
बीच में जागरूकता पैदा करने के लिए ज़िला लोक संपर्क विभाग की एक मुहिम जो है वो डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर में जो है शुरू की गई है और पब्लिक रिलेशंस ऑफिस के इनिशिएटिव और आर्टिस्ट के उनके क्रिएटिविटी से जो है लोकल कैरेक्टर्स के माध्यम से जो आम जन से जुड़ते हैं, जो आसपास के जैसे किरदार हैं, जैसे किसी के भी आस पड़ोस में इस तरह के लोग मिलते होंगे, उन्हीं के ढांचे में ढाल के जो है इस तरह के किरदार तैयार किए गए हैं, जो अलग अलग जगहों पे जाके लोगों को जो है छोटी छोटी चीज़ों से, रोज़मर्रा की एग्जाम्पल से जो है लोगों को जागरूक कर रहे हैं, हमीरपुर की जनता को जागरूक कर रहे हैं कि कोविड के नियमों का जो है पालन कितना ज़रूरी है। और इसी के चलते रिड़कू दादू के कैरेक्टर्स, चाचा चौधरी और टनकू के कैरेक्टर्स, इस तरह के जो है थोड़े अलग जैसे, पर यहाँ के संस्कृति से जुड़े हुए हैं, यहाँ के लोगों से जो है आइडेंटिफाई करते हुए कैरेक्टर्स बनाए गए हैं। अभी तक हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में इन्होंने जो है अपने जागरूकता अभियान के तहत जो है ये किया है। जैसा कि आप सबको पता है कि हमारा सेकेंड वेव कोविड का जो है काफ़ी घातक साबित हुआ है, काफ़ी ज़्यादा लोगों को जो है इस बीमारी का सामना करना पड़ा है, उससे जूझना पड़ा है। और आगे चल के भी ये हम सबके लिए बहुत बड़ी सीख होनी चाहिए कि हम इस बीमारी को बहुत ही संजीदा तरीके से लें, बहुत ही सीरियसनेस से लें और जितने कोविड रिलेटेड जो गाइडलाइंस हैं, जितने हमारे सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क का उपयोग, इस तरह के जो नॉर्म्स हैं उसको बहुत ही ज़्यादा सीरियसली लें और उसका पालन करें। और आगे के लिए भी हमारे अभी फ़िलहाल हमारे केसेस कम हो गए हैं, बट इसमें बिल्कुल भी ढिलाई ना बरतें और सभी जो मापदंड हैं उनमें जो है प्रॉपर कोविड गाइडलाइंस का पालन करें इसी के चलते, ताकि लोग ऐसा ना हो कि केसेस कम हो गए तो सिचुएशन को लाइटली लेने लगे या डिसिप्लिन भूल गए, इतने दिनों से जो घर में सही से बैठे हुए थे उसमें भी अनावश्यक अनावश्यक रूप से जो है भीड़ में जाने लगे, ऐसा ना हो।